दोस्तों नमस्कार, मैं विजय यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel gateway to health and wealth में। दोस्तों आज हम आपके लिए एलिमेंट वेलनेस ब्रांड का एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आए जो आपकी फीवर पे बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है, वो भी नेचुरल तरीके से। दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं मार्केट में आपको फीवर की बहुत सारी दवाइयां मिलती हैं, लेकिन दोस्तों ये जो दवाइयां आपको मिलती हैं पूरी तरह से सेफ और इफेक्टिव नहीं होती हैं। ये जो कंटेम्प्रेरी दवाइयां होती हैं आपके टीआरसी पे ही काम करती हैं और साथ साथ आपको साइड इफेक्ट भी देती हैं। दोस्तों मार्केट में आपको बहुत सारी फीवर की दवाइयां आपको मिलती है, जैसे कि एस्पिरिन। एस्पिरिन आपके ब्लड को पतला करने का काम करता है, जिससे आपके ब्लड को जमने में इशू होता है और साथ साथ आपके पेट के लिए भी ये कई सारे इश्यू क्रिएट करता है। पैरासीटामोल जो कि फीवर में बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, ये आपके लीवर में कई सारे प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसके साथ ही साथ निमेसुलाइड जो बच्चों के लिए काफी ज्यादा हानिकारक होता है। दोस्तों ऐसी मार्केट में बहुत सारी दवाइयां अवेलेबल हैं जो आपके हेल्थ पर बहुत बुरा प्रभाव डालती हैं। यहाँ तक कि बहुत सारी दवाइयां ऐसी जो कई सारी कंट्रियों में बैन है फिर भी यूज की जाती हैं। और दोस्तों ये जो दवाएं होती है सिर्फ आपके फीवर पे काम करती है, आपके वायरल फीवर पे ये काम नहीं करती हैं, उनके लिए इफेक्टिव नहीं होती हैं। यानी दोस्तों ये जो कंटेम्प्रेरी दवा है इसको अगर लंबे टाइम तक काफी ज्यादा अगर यूज करते हैं तो इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं। दोस्तों मुद्दे की बात यहाँ पे ये आती है, अगर ये दवाइयां सही तरीके से काम नहीं करती या फिर लंबे टाइम तक यूज करने से काफी सारे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, तो इसका सही सोल्यूशन क्या हो सकता है। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं प्राचीन काल से ही रोगों को ठीक करने के लिए आयुर्वेदा का बहुत बड़ा रोल रहा है। दोस्तों इसी आयुर्वेदा की गुडनेस पे आधारित एलिमेंट वेलनेस आपके लिए लाए हैं Below 37 capsule, एक ऐसा नया फॉर्मूला जो नेचुरल तरीके से आयुर्वेदिक तरीके से आपके फीवर को कम करने में आपकी मदद करता है। ये कैप्सूल आपको कफ, कोल्ड, influenza से लड़ने में आपकी मदद करता है, साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने में भी आपको हेल्प करता है। क्योंकि दोस्तों फीवर में आपकी जो immunity होती है कम हो जाती है, इसीलिए इसमें ऐसी जड़ी बूटियां डाली गई जो आपकी immunity पे भी काम करती हैं। दोस्तों अगर इसकी जड़ी बूटियों की बात करें तो बहुत सारी ऐसी पावरफुल जड़ी बूटियां डाली गई हैं, जैसे कि इसमें Kalmegh डाला गया है, चिरैता डाला गया है, Guduchi डाली गई है, Bilva डाला गया है, Tulsi को डाला गया है, त्रिकटु को शामिल किया गया है, इसके अलावा त्रिफला को भी शामिल किया गया है। लेकिन दोस्तों इसमें दो ऐसी स्पेशल हर्ब हैं जो बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती हैं आपके फीवर पे। पहली है Kalmegh. दोस्तों Kalmegh बहुत ही पॉपुलर हर्ब है जो आपके लीवर को प्रोटेक्ट करती है। इस, इसमें एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज होती है, साथ साथ एंटी मलेरियल प्रॉपर्टी भी होती है और एंटीवायरल बेनिफिट भी इसमें होता है। दोस्तों ये जो Kalmegh हर्ब होता है ये आपकी immunity को बढ़ाने के लिए बहुत ही पॉपुलर हर्ब माना जाता है। और दोस्तों इसमें दूसरी जो स्टार हर्ब डाली गई वो चिरायता है। दोस्तों चिरायता भी आपके लीवर को बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज करने में हेल्प करती है। इसमें हाइपोग्लाइसेमिक प्रॉपर्टीज होती है, एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती है, इसमें लैक्सेटिव प्रॉपर्टीज होती है जो आपके बॉडी से अनवांटेड मटेरियल को बाहर निकालने में हेल्प करती है। तो आइए दोस्तों जानते हैं Below 37 capsule कैसे काम करता है। दोस्तों Below 37 capsule आपके टीआरसी पे काम करता है। इसमें कैल्सिनो, गोदांती, त्रिकटो और चिरायता जो हर्ब डाली गई आपके टीआरसी को मैनेज करने में हेल्प करती हैं। ये आपके टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में हेल्प करती है। इसमें Kalmegh, Guduchi, आंवला और हल्दी की ये जो जड़ी बूटियां आपके टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में हेल्प करती हैं।
इसमें जो Tulsi, पीपली, मर्चा और Guduchi डाला गया ये आपके immunity को बढ़ाने में हेल्प करती हैं। दोस्तों Below 37 capsule में anti-infective property भी होती है। इसमें Tulsi, Guduchi और Bilva जो हर्ब डाली गई है, इसमें anti-infective property होती है जो आपको इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। और दोस्तों इसमें बहुत सारी जड़ी बूटियां ऐसी डाली गई जैसे Guduchi, Kalmegh, चिराता, Bilva, जो आपके वायरल इन्फेक्शन से भी लड़ने में आपकी मदद करती है। आइए दोस्तों जानते हैं Below 37 capsule के क्या-क्या फायदे आपको मिल सकते हैं। दोस्तों Below 37 capsule आपके टीआरसी पे काम करता है या आपके बॉडी के टेम्परेचर को मैनेज करने में हेल्प करता है। दोस्तों Below 37 capsule में एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जो कि कफ, कोल्ड में भी काम करती है। दोस्तों Below 37 में ऐसी बहुत सारी जड़ी बूटियां डाली गई जो आपकी immunity को बढ़ाने में हेल्प करती है, जिससे फ्यूचर में जो इन्फेक्शन होते हैं उसके चांसेस कम हो जाते हैं। Below 37 capsule आपके फीवर के टाइम पे भी आपके लीवर के फंक्शन को अच्छा रखने में हेल्प करता है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते कंटेम्प्रेरी दवाओं की तरह, ये पूरी तरह सेफ और नेचुरल है। दोस्तों ये जो कैप्सूल इसे 8 साल के ऊपर के लोगों को दे सकते हैं। दोस्तों इस कैप्सूल को ऐसे लोगों को रिकमेंड कर सकते हैं जिन्हें फीवर और इन्फेक्शन है। दोस्तों अगर इसके डोजेस की बात करें, आप 5 दिन तक आपको लेना है। स्टार्टिंग के 3 डेज आपको उसको 3 बार लेना है, सुबह दोपहर शाम, और लास्ट 2 डेज आपको 2 टाइम लेना है, सुबह शाम। और इस कैप्सूल को आपको खाना खाने के बाद आपको खाना है। और दोस्तों इसमें कुछ चीजें आप ध्यान दे सकते हैं। दोस्तों जो डोजेस आपको रिकमेंड किए जा रहे हैं उससे ज्यादा आपको डोज नहीं लेना है। और दोस्तों इस Below 37 capsule को आपको पैरासीटामॉल के साथ कंबाइन करके नहीं लेना है। और दोस्तों यदि 2 से 3 दिन में आपका फीवर कम नहीं हो रहा तो प्लीज आप डॉक्टर को कंसल्ट करें, कुछ और भी प्रॉब्लम को हो सकती है, इसलिए वेट मत करें। तो दोस्तों Below 37 capsule पूरी तरह से सेफ है, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, इसलिए आप इसको फीवर में यूज कर सकते हैं और लोगों को भी रिकमेंड कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा प्लीज आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। कुछ भी क्वेरी कमेंट है तो कमेंट बॉक्स आप टाइप कर सकते हैं। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के और वीडियो आप लोग को मिलती रहे। Thank you दोस्तों, wish you happy life and healthy life.